उदर उत्तर प्रदेश में PCS अधिकारी जोती मौरिया उनके पती आलोक मौरिया के बीच छड़ा घमासान अब हत्या की साज़िश रचने जैसे आरोप तक पहुंच गया बरेली में तैनाद PCS अधिकारी जोती मौरिया पर उनके पती आलोक मौरिया ने हत्या की साज़िश रचने का आरोप लगा दिया उनका ये भी आरोप है कि जोती मौरिया की साज़िश में उनका दोस्त भी शामिल है ताकि उन दोनों के लिए आगे का रास्ता साफ हो जाए यही नहीं आलोक मौरिया ने आरोप लगाया कि जोती मौरिया के इशारे पर उनका भाई सचिन मौरिया उनकी जान लेने की फिराक में और 2010 में उनकी शादी वारा नसी की रहने वाली जोती मौरिया के साथ हुई थी 2015 में उनके जोड़वा बच्चे भी हुए मीडिया से बाचीत के दोरान अलोक मौरिया ने बताया कि जोती आगे की पढ़ाई करना चाहती थी जिसके बाद वो उन्हें लेकर प्रियाग राच चले आए उनका दावा है कि उन्होंने पैसों की तंगी होने के बाद भी जोती की पढ़ाई में कोई कमी नहीं आने दी आलोक के मुताबिक जोती मौरिया के PCS अधिकारी बनने तक सब कुछ ठीक था यहां तक कि खुद जोती ने भी अपनी सफलता के लिए अपने पती आलोक और सशूर को श्रेद दिया था लेकिन आरोप है कि अधिकारी बनने के बाद जोती मौरिया ने पती और परिवार से मौन लिया इसी बीच PCS अधिकारी जोती मौरिया ने पती आलोक मौरिया पर पलटवार करते हुए उन पर जूट बोल कर शादी करने का आरोप मर दिया उत्तरप्रदेश के कुछ जिलों में SDM रहने के बाद जोती मौरिया इस वक्त बरेली की एक शुगर मिल में GM के पत पर तैना थे और उनके पती आलोक मौरिया ने उन पर PCS अधिकारी बनने के बाद धोका देने और परिवार से पीछा चुनाने का आरोप लगाया जिस पर पलटवार करते हुए जोती मौरिया ने भी पती आलोक मौरिया पर जूट बोल कर शादी करने का आरोप मर दिया उनका आरोप है कि शादी के वक्त आलोक मौरिया ने जूट बोला था कि वो ग्राम पंचायत अधिकारी है SDM जोती मौरिया का ये भी कहना है कि आलोक की सच्चाई का पता चलने के बाद ही वो उनसे तलाक लेना चाहती थी लेकिन उस दौरान किसी वज़े से उन्होंने अपने कदम पीछे खींच लिये थे और साथी SDM जोती मौरिया ने अपने पती आलोक मौरिया पर दहेज मांगने का भी आरोप लगाया उनका ये भी आरोप है कि उनके PCA सधिकारी बनने के बाद पती आलोक और उनके परिवार के लोगों का रवया अचानक बदल गया और जोती मौरिया का आरोप है कि 2016 में SDM बनने के बाद आलोक मौरिया और उनके परिवार के लोगों ने उनसे पैसों की डिमांड चुरू कर दी उनका ये भी आरोप है कि आलोक उनसे 50 लाक रुपए और एक मकान देने की लगातार वांग कर रहे हैं जिससे तंग आकर उन्होंने कोर्ट में तलाक के अरजी डाल दी साथ ही उन्होंने पती आलोक समेच ससुराल के चार लोगों के खिलाब भी केज़ दर्च करवा दिया आलोक मौरिया ने अपनी पत्नी जोती मौरिया के लगाए गए सारे आरोपों को जूटा बताया उनका आरोप है कि जोती उनसे पीछा चुडाना चाहती है और इसी वज़े से वो लगातार उनके और उनके परिवार को परिशान कर रही है हाला कि दोनों का जगड़ा अब फैमली कोर्ट में है और यूपी के बरेली में तैनाथ PCA सदिकारी जोती मौरिया ने अपने उपर लगे सारे आरोपों को नकारते हुए पती आलोप मौरिया पर वाटसाप चैट हैक करने का आरोप लगा दिया उनका ये भी आरोप है कि आलोप उनकी वाटसाप चैट को सोचल मीडिया पर वाइरल करने की धंकी देकर उन्हें ब्लैक मेल करने लगे ताकि वो उनसे मोटी रकम मसूल सके जोती मौरिया का आरोप है कि आलोप ने उनका वाटसाप हैक किया और सारी चैट अपने मुबाइल पर ले ली और यही नहीं PCS अधिकारी जोती मौरिया के पती आलोक मौरिया ने उन पर घूस लेने और अपने पद का घलत इस्तमाल करने का भी आरोप लगाया सबूत के तोर पर आलोप ने मीडिया के सामने एक डायरी भी रखती और आरोब लगाए कि इस डायरी में उनकी पत्नी जोती मौरिया हर महीने वसूली के जरीए मिलने वाले लाखों रुपए का हिसाब लिखती है डायरी में लिखे हिसाब किताब के आधार पर आलोग ने दावा किया कि जोती ने हर महीने 6 लाक रुपए अवैत तरीके से कमाए प्रियाग राज में पंचायती राज विभाग में तैनात अलोग कुमार ने मीडिया में जो डायरी दी उसमें हर पेश पर उपर और नीचे स्वास्तिक बना दिखा उसके बाद उस पर हर महीने कहां से और किस काम से कितना पैसा मिला इसका हिसाब भी लिखा नजर आया